नमस्कार आप देख रहे हैं यूपी टीवी नियूज और आपके साथ मैं हूँ पुनीत विश्रा मतगलना के रुज़ानों को लेकर एक बार फिर हम आपके साथ हाजिर हैं और फरुखाबाद की चारों विधान सभाओं के मतगलना के रुज़ान हम आपको एक बार फिर बताएंगे सबसे पहले बात करेंगे भोजपुर विधान सभा की जहां 19 राउंड कम्प्रीट हो चुका है और अगर 19 राउंड की बात करें तो भारतिय जन्ता पार्टी के प्रत्यासी नागेंदर सिंह राठा और 71,089 वोट पा कर नंबर एक पर बने हुए हैं और उनके बात दूसरे नंबर पर प्रत्यासी समाजबादी पार्टी से अर्सक जमान सिंधिकी हैं जो की 48,228 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं अगर दोनों लोगों के वोट को कंपेर करें तो 22,851 वोट लेकर नागेंदर सिंह राठा और समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी पर बढ़त बनाए हुए हैं वहीं अगर फरुखाबाद की दूसरी विदान सभा अमरत्पूर विदान सभा की बात करें तो वहाँ पर भार्टी जमता पार्टी के प्रत्यासी सुसील साख के 7790 वोट लेकर नंबर एक की पोजीशन पर काविज हैं अब बात करेंगे पीसरी विदान सभा की जहाँ भाजपा और अपना दल की प्रत्यासी सुर्वी गंगवार 79,813 वोट लेकर नंबर एक की पोजीशन पर मौजूद हैं और उनके प्रत्यदंदी समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी सर्वे संभेट कर 7,161 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं दोनों के वोट को अगर कंपेर करें तो 9,652 वोट लेकर सुर्वी गंगवार नंबर एक की पोजीशन पर काविट हैं और अगर फरुखाबाद विधान सभाकी करें जो सबसे होट सीट फरुखाबाद में मानी जा रही थी काफी गहिमा गहिमी थी यहां पर भार्ती जंता पार्टी के प्रत्यासी मेजर सुनील दर्दुवेदी जो हैं मेजर सुनी दर्दुवेदी काविद हैं अब बात अगर करेंगे चा फरुखाबाद की चारो विधान सभाक पर तो चारो विधान सभाक में भार्ती जंता पार्टी के जो प्रत्यासी हैं वह एक लंबी चौनी बड़ा बनाये हुए हैं समाजवादी पार्टी के प्रत्या सबसे पहले जानने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी बाला बटन लागा दे उनकी सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बने रहे यूपी टीवी मूच के साथ हुआ